नितीश कुमार भी अपना राजनिती के स्तर बैतर करने के लिए ही बीजेपी में गए वो भले ही आपर प्रधान मंत्री के सपने देख रहे ते लेकिन आप बीजेपी में जाने के बाद उनका वो सपना तूड़ गया अपने आप में खुद उलजे वे नेता है देखिए नि इनी लालू के लिए इसी आर्जेडी के लिए वो बीजेपी से नाता तोड़ कर आए थी नमस्कार में आजमिन खान और आप देख रहे हैं बात यहाँ पर लोग सभास सीटों को लेकर की जा रही है उबिहार में 40 लोग सभास सीटे हैं और इस बार देखना होगा भारतिय जनता पार्टी के तरफ से और जेडियू की तरफ से जो एक बड़ी बैठक होती हुई नजर आएगी क्या इस बैठक में उतनी सीटे नितीश कुमार को मिलेंगी जितनी सीटे पहले वो लेते हुए नजर आयते या फिर एंडिये की बैठक में यहाँ पर नितीश कुमार को मन चाही सीटे मिलती हुई नजर नहीं आएगी इससे जुड़े हुए तमाम सवाल जहन में आते हैं क्योंकि 2019 की बात करें तो 2019 के लोग सभच चुनाव के मद्धे नजर भारतिये जंता पार्टी के साथ मिल गए थे नितीश कुमार और नितीश कुमार की पार्टी जेडियू का गडबंधन एंडिये के साथ देखा गया उस दौरान नितीश कुमार को एंडिये की तरफ से 17 सीटे दी गई थी और 17 सीटो पर नितीश कुमार ने 16 सीटो पर विजय हासिल की थी और एक सीट उनसे रह जाती है लेकिन क्या इस बार भी 17 सीटे मिलती हुई नजर आएंगी या फिर 17 सीटे भी उनके पाले से कहीं और नजर आएंगी क्योंकि मांग यहां पर सर्फ जेडियो की नहीं है मांग सर्फ नितीश कुमार की नहीं है बलकि मांग यहां पर जीतन राम मांजी की भी है मांग पशुपती पारस की भी है मांग चिराक पासवान की है अब यही देखना होगा कि इन तमाम मांगों के बीच में नितीश कुमार को कितनी सीटे एंडिय की तरफ से मिलती हुई नजर आती हैं तमाम सवाल तमाम जवाब निकल कर सामने आएंगे मेरे सयोगी आकाश मेरे साथ जोड़ चुके हैं जानने की कोशिश करेंगे कि वो क्या सोचते हैं इस बार कि लोग सभा चुनाव को लेकर आ तो वहीं नितीश कुमार फैसला यहां पर लेते हुए नजर आएंगे इंडिय की बड़ी बैठक होनी बाकी है और इसमें ये देखना होगा कि नितीश कुमार पर क्या एंडिय भरोसा जताता हुए नजर आएगा क्या वही भरोसे के साथ उतनी सीटे दी जाएंगे जितनी सीटे 2019 में देने की बात कही गई थी या फिन नितीश कुमार को एक बड़ा धोका एंडिय की तरफ से मिल सकता है नाजमी देखिए बिहार की राजनीती में नितीश कुमार ने जिस प्रकार से पल्टी मारी वो अपने आप में कई से बड़ी सवाल खड़ी करती है तो बिज इश कुमार एक बहतर आप्शन थे बात बीजेपी समझ गए थी और लोगसभा चुनाव से पहले बीजेपी नहीं चाहती है कि कोई भी ऐसा कंडिडेट उनसे दूर जाए या कोई भी ऐसा निता उनसे दूर रहे जिसे लोगसभा चुनाव वो जीतने में उनको मुस्किले दिया बात बात की जाए तो मोहनजी अदव को टार दिया गया यादव वोट बैंक के लिए राइस्थान से प्रहम्ड वोट बैंक के लिए जनजात से यहां पर européषग पर शतेस गल पर उतार दिया गया मुक्हमंतरी के तॉरपर और उत्तर प्रदेश में तो यहां पर खेल प्रधान मंत्री के सपने देख रहते लेकिन आप बीजेपी में जाने के बाद उनका वह सपना तूड़ गया लेकिन मुख्यमंत्री की कुरसी उन्होंने पा लिये लेकिन अभी तक काबिनेट का विस्तार भी तो नितीश कुमार ने नहीं किया है तो यह नराजगी यहाँ प समराट चौधरी से पूछा जाता है कि काबिनेट का विस्तार कब होगा कब पूरी तरह से आप काबिनेट यहाँ पर बनाते वे नजर आएंगे तो समराट चौधरी कहते हैं नितीश कुमार का फैसला है यानि कि उन्हें भी नहीं मालूम कि नितीश कुमार कब कदम उठात देखिए नितीश कुमार कब सुलज रहे हैं कब उलज रहे हैं वो उनको भी नहीं पता है आप खुद देखिए कि महज लोग सभाद चुनाओं कि दो तीन महीने पहले वो पल्टी मार जाते हैं बीजेपी में चले जाते हैं आरजेडी की बुराई करना सुरू करते हैं लालू की बुराई करते हैं जबकि कुछ वक्त पहले इनी लालू के लिए इसी आरजेडी के लिए वो बीजेपी से नाता तोड़ कर आए थी तो बीजेपी या नितीश कुमार इन दोनों को अपना फायदा दिखाई देता है चु तो राजनीती में और बिहार की राजनीती में कोई किसी का सागा नहीं है। चाहें वो लालू यादव हो, चाहें वो तेजस्वी यादव हो, चाहें नितीश कुमार हो, चाहें समराज चोधरी हो। यहां पर नितीश से मिलकर NDA में नितीश के जाने के बाद समराच चोधरी को डिप्टी सियम का पद मिल जाता है यह भी तो समराच के लिए बड़ी बात है समराच चोधरी इतने दिन से बीजेपी के लिए बिहार में आवाज मुखर कर रहे तो कुछ नहीं हुआ नितीश के ऑने के बाद समराच चोधरी को भी फाइदा हुआ है समराच चोधरी जानते हैं फाइदे मन्द आदमी है साथ में जुड़े रही है आगे भविष में में घर कर देगे देखे अगर आप आपने यहां पर पर करिए तो फायादे की बात को लेकर हम चिराग पासवान का भी मी जिकर कर लेते हैं क्योंकि चिराक पासवान भी भाट करें हैं कि पिछले चुनाव में आपने चैसी दीटि और यहीं चैसीटों की महां की फिरसे कर रहें लेकिन ये कहा जा रहा है कि यहाँ पर चिराग पासवान का भी पेज़ फस सकता है इसलिए वो बार बार नितीश कुमार के खिलाफ अपने चाचा का समर्थन करते वे नज़र आ रहें तेजस्वी यादव की यात्रा का समर्थन करते वे नज़र आ रहें तो क्या फायदा यहां पर चिराग पासवान भी देखेंगे चिराग पासवान का एंडिये में फायदा मुझे तो नजर नहीं आता इससे पहले भी जब बैटके चल रही थी तो चिराग पासवान एंडिये में गए थे फ्लोटेस से पहले गए थे उनको उमीद थी कि फ्लोटेस से पहले उनके अकेले के जो वो सांसद है तो बीजेपी उनको अपना लेगी देखी बीजेपी इस वक्त बहुत तीखी राजनीती कर रही और चानक कि यूही नेका आ जाता बीजेपी को आप सूचिए कि BJP ने उन्ही नेताओं को साधने की कोसिस की जिनके पास वोट बैंक था उनको साधने की कोसिस की यहाँ पर चिराग पासवान अकेले के सांसाद उनको लेकर BJP कर भी क्या लेगी और अगर एक नेता गाई भी हो जाता तो BJP क्या फरक पड़ता है जीतनरामांजी जैसे चार नेता विधायक उनके पास है तो उनको अपने पास रखेगी नितिश कुमार के पास अच्छा कासा विधायक दल है उनको अपने पास रखेगी ललन सिंग से बाच्चित करेगी ताकि वो न जाए चिराग पासवान महेजिक सांसद है और उनको यहाँ पर एक option के तोर पर देखा जा रहा है अगर जहुरत पड़ेगी तो चिराग पासवान को सामिल किया जाएगा इसके लिए चिराग पासवान को करी न करी इस बात का अंदाज़ा है लेकिन अगर बात यह पर चिराग पासवान के आप कर रही है तो चिराग पासवान एक option के तौर पर देखे जा रहे इसका अंदाजा उन्हें भी है और वो भी जानते हैं कि BJP सायद मून का भला कुछ करे ना करे इससे पहले एक और अपनी हिसाब से option लेके चलिए एक background कही न कहीं प्लान करके चलिए कि तेजस्वी के साथ जुर सकते हैं यहाँ पर बड़ा पद मिले न मिले हमारी सांसदी नहीं जाएगी एकाद राज जिसे हम कहीं न कहीं नेता बने ही रहेंगे राज नीती में हम कहीं न कहीं दिखाई देते रहेंगे विल्यूप तोले से अच्छा है कि छुपकर कहीं न कहीं बैठे रहें बिल्कुल यहाँ पर चिराग पासवान के साथ तेजस्वी यादब बेशक समर्थन करते वे ना नजर आए लेकिन जीतन राम मांजी का समर्थन करते वे नजर आए जैसे कि यहाँ पर चिराग पासवान के तहत यहाँ पर तेजस्वी यादब ये कहते वे नजर आए कि जीतन कि जब यहां पर उन से नहीं बनती तो बुराई करते हैं कि नितिश कुमार ने मुझे भले ही मुख्यमंत्री बनाया था लेकिन जब मैं काम करने लगा तो उनके लोगों ने कान भर दिये कि यह तो काम कर रहा है आपका पत्ता गायब हो जाएगा तो जीतन राम मांजी हो चा हतिया लेते हैं यहां पर एक आखरिफ सवाल यह रहेगा कि अगर नितिश कुमार यहां पर जिस उमीद के साथ एंडिये के साथ जुड़े थे अगर यहां पर एंडिये उतनी सीटे नहीं देता है तो क्या वापस तेजस्वी यादव के पास जा सकते नितिश कुमार जब nahvation के दोनों दोन हो दिखकत नहीं है तो इस जाली पर उसको चुगने को बराबर मिलेगा तो नितिश कुमार इसी वक्त ब 不對 में अपने जुगार के लिए वह कहीं भी जा सकते हैं तभी तो नितीश कुमार को पल्टु राम कहा जाता है अब यही देखना होगा कि एंडे की जोल्द कब बैठक होती ही नजर आती है क्योंकि अब लोग सबह सीटों को लेकर ही मंधन करना है बिहार में कब बैठक होगी कब नितीश कुमार को लेकर आइन्यूस तनिवाद